Hi everyone, welcome and welcome back to VEDANTU NEET Made EJEE. I hope everyone doing great. So my name is Pooja Rai और आज के इस सेशन में हम पढ़ने वाले हैं एरर्स। सो पार्ट वन में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं Units, डायमेंशन, उस पर कुछ क्वेश्चन। अगर आपको याद हो तो हमने पढ़ लिया है fundamental quantities, derive quantities, right, और कुछ you know system of units also. अगर अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है so definitely just go and right now watch it, then आपको पार्ट टू भी बहुत बढ़िया से समझ में आएगा। तो चलो without any further delay let's begin this session. So आज हम पढ़ने वाले हैं एरर्स, ठीक है। तो एरर के बारे में तो कुछ ज्यादा कहने की जरूरत नहीं है। एरर होता क्या है, किसी चीज को एरर में आप कैसे बोलते हो कि भाई एरर आ गया? जो ट्रू वैल्यू है, ट्रू वैल्यू है और उससे अलग कुछ वैल्यू जब मिल जाए, ठीक है, जो मैच ना करे ट्रू वैल्यू को, हम उसे कहते हैं कि उसमें एरर आ गया। जैसे कि लेट्स से कि आपका एग्जैक्ट वैल्यू है 75, but you are getting something 74 और 74.1, so that means the error is there, right. तो चलो कुछ टाइप्स ऑफ एरर्स पढ़ लेते हैं यहाँ पे। तो पहला देखो यहाँ पे three types of errors we have here. So पहला एब्सोल्यूट एरर, ठीक है, ये absolute error, relative error and percentage error. तो अभी सेशन की शुरुआत तो हो गई है और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक तरीका बता देती हूँ कि आप एरर्स को फाइंड आउट कैसे करोगे, ठीक है। जैसे सिंपली आप ना कोई भी नंबर्स ले लीजिए, आप इलेवन ट्वेल्थ में आ ही गए हो, प्रैक्टिकल करना शुरू करोगे ही obvious, right. So let's say आपने सिंपली एक नंबर ले लिया टू सिक्स एट फोर, ठीक है, ऐसे नंबर ले लिया और आपको ऐसे रीडिंग्स मिल गई और आपने क्या करना है, इसका एवरेज फाइंड करना है। तो आप सिंपली क्या करो, एवरेज कैसे फाइंड करते हो, लेट्स से कि आप सारे जितने भी नंबर्स हैं, ठीक है, उसको क्या कर रहे हो, two plus six plus eight plus four divided by four. अब आप क्या कर रहे हो, इन्हें जोड़ लो और इसको क्या करो, फोर से डिवाइड कर दो। तो सिक्स प्लस टू कितना हो गया, eight, and eight and eight six, eight and eight sixteen, and four क्या हो जाएगा, ट्वेंटी, ठीक है, divided by four and A bar आपका आ गया फाइव। तो ये आपका आ गया एवरेज। अभी ये आंसर नहीं है, ये आपका क्या आ गया, एवरेज। तो अब यहां से होती है ट्विस्ट की शुरुआत कि एब्सोल्यूट एरर क्या होता है। सो एब्सोल्यूट एरर के लिए ना आप सिंपली क्या कीजिएगा, जो आपका एवरेज आया है, ठीक है, डेल्टा ए वन, ठीक है, डेल्टा ए वन बार, इसमें क्या करना है आपको, जो एवरेज आया है उसको माइनस फर्स्ट नंबर, ठीक है। लेट्स से कि आपने क्या कर लिया कि ये क्या है आपका ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, ए फोर है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, डेल्टा ए वन को फाइंड करने के लिए mod of, mod of five minus two, ठीक है, पहला नंबर टू है तो आपका प-, कितना आ गया, फाइव माइनस टू थ्री आ गया, राइट। अब डेल्टा ए टू फाइंड कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे अगेन बार लगाइए, अब जो फाइव माइनस सिक्स कीजिएगा, ठीक है, फाइव माइनस सिक्स, अब आ रहा है आपका माइनस वन, बट आपको माइनस वन नहीं लिखना है। सबसे बड़ी बात कि एरर्स में कोई भी चीजें नेगेटिव में नहीं आती, इसलिए तो हम मॉड में डालते हैं। पॉजिटिव हो पॉजिटिव तो रहेगा ही, बट नेगेटिव हो वो पॉजिटिव ही रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने फाइव माइनस सिक्स किया तो माइनस वन हो रहा है, बट टेक्निकली आप लिखोगे वन ही, ठीक है। अब लिखना है डेल्टा ए थ्री, ठीक है, मॉड फाइव माइनस एट, ठीक है, फाइव माइनस एट। अब आपका आ रहा है माइनस थ्री, बट अभी भी आप क्या लिखोगे, सिर्फ थ्री, ठीक है, क्योंकि एरर्स में नेगेटिव होता नहीं है, ठीक है, बिकॉज हमने, इसलिए हमने जब हम एरर फाइंड करते हैं उसमें नेगेटिव नहीं हम लिखते हैं, ठीक है। अब आपने निकालना है delta A four, delta A four, ठीक है। अब क्या करोगे आप, फाइव माइनस फोर करो, तो फाइव माइनस फोर हो गया, तो यहाँ पे आ गया वन, ठीक है। अब आपकी वैल्यू जो आई है देखो थ्री वन थ्री एंड वन, तो आपने अब इसमें क्या करना है, अब इन्हें क्या करो, इनका एवरेज फाइंड कर लो। सो लेट्स से यहाँ पे देखो delta A bar and mod, और जो three plus one plus three plus one divided by four, ठीक है, ये क्या है three one three, three one four and four, मतलब ये क्या हो गया एट हो गया, डिवाइडेड बाय फोर, आपकी वैल्यू आ गई टू। ये है आपका एब्सोल्यूट एरर, यही है आपका एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। एब्सोल्यूट एरर जब भी आप फाइंड करते हो तब क्या करना है, जो भी आपको नंबर्स दिए गए हैं उसका एवरेज निकालो। अब एवरेज निकलने के बाद हर एक नंबर को क्या करो, उससे माइनस करके जो आपका न्यू डेटा आता है, इस तरीके से आपका जो न्यू डेटा आता है उसका एवरेज फाइंड कर लो, वो हो गया आपका एब्सोल्यूट एरर, वो हो गया आपका एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। ये समझा आपको एब्सोल्यूट एरर। तो चलो आगे बढ़ते हैं।
Come on, let's go ahead. Okay, so begin तो मैंने पहले ही कर दिया था, बिगिन की स्लाइड अभी आ रही है, नो इश्यूज, ठीक है। तो अब देखो एरर्स होता क्या है, मैंने जो बता दिया कि एरर्स में होता क्या है, the magnitude of the difference between individual measurement and the true value of the quantity, that is called absolute error, ठीक है। और एब्सोल्यूट एरर को हम ऑलवेज डेल्टा ए से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। सो अब एब्सोल्यूट एरर कैसे करना है, पहले एवरेज फाइंड करना है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, आपको बता देते हैं कि एब्सोल्यूट एरर के बारे में मैंने जस्ट बता दिया आपको कि कोई भी पर्टिकुलर सेट ऑफ नंबर दिया रहेगा उसका एवरेज फाइंड करो, उसके बाद वो जो आता है एवरेज उस पे से क्या करो, उसमें से हर एक नंबर को माइनस कर दो, ठीक है। हर एक नंबर्स को आपने माइनस कर दिया, जो आपका न्यू सेट ऑफ डेटा आता है उसका एवरेज फाइंड करो, वही होगा आपका एब्सोल्यूट एरर, ठीक है। सिंपल है ना, सिंपल है ना। अभी भी कोई डाउट होता है तो डेफिनेटली आप कमेंट कर सकते हो, डेफिनेटली मैं वहां पे आंसर आपको दूंगी, ठीक है। चलो, तो अब ये तो बात हो गई, यू नो, अब बात करते हैं रिलेटिव एरर का, ठीक है। अब रिलेटिव एरर्स में जो होता है ये थोड़ा सा अगेन यू नो बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। पहले ये देखो, अब देखो, अब रिलेटिव एरर की बात आती है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा कॉन्सेप्चुअली समझ लेते हैं। The relative error is the ratio of the mean of absolute error delta A mean, delta A mean to the mean value A mean of the quantity. Formula देख लो रिलेटिव एरर का, relative error delta A mean divided by A mean. तो हमारा ए मीन क्या आया था, ए बार क्या आया था, 5, ठीक है। डेल्टा ए बार क्या आया था अपना 2, ठीक है। इस वैल्यू में पुट कर दो आप रिलेटिव एरर फाइंड करने के लिए, तो क्या हो जाएगा रिलेटिव एरर, आपने क्या करना है, टू बाई फाइव करना है। आंसर कितना आएगा, आई गेस 0.4 ना, हाँ, सो 0.4, और यही मेरा क्या है, रिलेटिव एरर। बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत है। सिंपली कैलकुलेशन तो आपको करना ही आता, प्लस माइनस किसको नहीं करना आएगा, राइट। तो पहले आपने क्या करना है, एवरेज फाइंड करना है। एवरेज को हर डेटा से माइनस करके जाके जैसे ही आप उसका एवरेज फाइंड करोगे आपको मिल जाएगा डेल्टा ए मीन, मतलब एब्सोल्यूट एरर। उसके बाद जो भी एब्सोल्यूट एरर आता है, absolute error divided by exact average, वो हो जाएगा 0.4।
तो ये तो बात आ गई रिलेटिव एरर की। मुझे नहीं लगता कि अभी तक किसी को इसमें डाउट हुआ होगा कि रिलेटिव एरर क्या है, एब्सोल्यूट एरर क्या है, ठीक है। अब बात आती है परसेंटेज एरर फाइंड आउट करने की। So percentage error find out कैसे हम करेंगे? So whatever the value you're getting, that is, you know, the relative error. So let's say we got the relative error here 0.4. So उसे बस 100 से मल्टीप्लाई कर दो, that you will get percentage error. ठीक है, वहीं से आपको मिल जाएगा परसेंटेज एरर। सो यहाँ पे या तो आप इस फॉर्म में लिख सकते हो या फिर जो भी रिलेटिव एरर आ गया आपका उसी को 100 से मल्टीप्लाई कर दो and you have your percentage error. तो हमारा 0.4 आया हुआ था, जैसे उसको 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आ जाना है 40%। ओके, तो आ जाना है 40%। सो दैट्स इट। यहाँ पे देखो एक डेफिनेशन भी दिया गया है कि when the relative error is expressed as percentage it in called percentage error. तो बहुत ज्यादा सिंपल है, डेफिनेशन में मत जाइए, बस जो भी आपको यू नो वैल्यूज मिल रहा है उसको 100 से मल्टीप्लाई कीजिए और आपका परसेंटेज एरर आपके सामने है। ठीक है, चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब इसमें भी कोई अगर डाउट होगा तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा के लिए ओपन है, आप वहां पे जाके अपने डाउट्स को लिख सकते हो और हम उसको रिजॉल्व जरूर करेंगे। ठीक है, चलो अब आते हैं यहाँ पे प्रोपोगेशन ऑफ एरर्स में। ठीक है, अब प्रोपोगेशन ऑफ एरर्स क्या होता है पहले यहाँ पे देख लेते हैं। कुछ नो थियरी लिखा हुआ है। When two quantities are added or subtracted, okay, added that means जब तुम ऐड करते हो, subtract that means जब आप माइनस करते हो, तो the absolute error in the final result is the sum of absolute error in the individual quantity. So इन सबसे पहले अपन ये करते हैं कि एरर्स में ना एक चीज करते हैं कि अगर कोई भी वैल्यू प्लस हो रही है, ठीक है, प्लस है तो तो प्लस तो है ही है, ठीक है, अगर माइनस है तो भी प्लस है, ठीक है, अगर मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई है तभी भी वो प्लस है, डिवीजन है, डिवीजन है फिर भी वो प्लस हो रहा है, राइट। बट अगर जब कोई वैल्यू पावर में है, पावर में है तब वो क्या होता है, फॉरवर्ड होता है। ठीक है, सो अब ये तुम्हें समझने की जरूरत है। यहां तक तो आपके लिए सारा सिंपल है, प्लस दिया है तो प्लस है, माइनस है तो माइनस है, मल्टीप्लाई है तो प्लस है, बट पावर जब आ जाए तब क्या होता है, फॉरवर्ड हो जाता है, राइट। तो अब यहाँ पे आप कैसे करोगे, ठीक है, अब देखो यहाँ पे कुछ दिया है applications. So measure value of physical quantity, ठीक है, A and B is respectively, ठीक है। अब देखो A plus minus delta A and B plus plus minus delta B. तो इसको लिखने का तरीका क्या है? लिखने का तरीका, ये सिर्फ लिखने का तरीका बता रहा है, ठीक है। तो अगर z की वैल्यू, फिजिकल क्वांटिटी z की वैल्यू a प्लस बी है और z की वैल्यू a माइनस बी है, तो आप लिखोगे कैसे उसे, ठीक है। तो इस a को आपने लिखना है डेल्टा a, ठीक है, इस b को आपने लिखना है डेल्टा b, दैट्स इट, ठीक है। मैक्सिमम पॉसिबल एरर, ठीक है, delta A and delta B, ठीक है। एग्जाम्पल्स भी लेंगे, don't worry, let's move ahead, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अब बात आती है, वो तो प्लस माइनस का था, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन की बात करते हैं, ठीक है। If the physical quantity which is given in multiplication form या फिर डिवीजन फॉर्म, ठीक है, तब आपने कैसे लिखना है? अगेन सिंपल है, इसे आपने लिखना है delta Z by delta, delta Z by Z, okay. और इसे जो है आपने देखो हमेशा से क्या करना है, डेल्टा ए लिखना है, तो इसको क्या हो जाएगा, delta A by A plus plus delta B by B. जो भी लिख रहे हो हमेशा प्लस होगा, दैट्स व्हाई I said ना, प्लस मतलब प्लस, माइनस मतलब प्लस, मल्टीप्लाई मतलब प्लस, ओनली जब पावर आए तभी वो फॉरवर्ड होगा। उसका मतलब क्या है, जैसे आपको दे दिया कि z equals to A square, ठीक है, ए स्क्वायर, तो फॉरवर्ड होगा मतलब क्या होगा, z equals to two A, ठीक है, टू ए। अब इस a को आप किस फॉर्म में लिखोगे, delta A by A, right. तो इसको आप लिख दोगे z equals to two delta A by A, that's it, done, right. तो ये क्या है, लिखने का तरीका है कि आपको जब प्लस आए तो प्लस में, माइनस आए तो भी प्लस में लिखना है, मल्टीप्लाई हो तो भी प्लस करनी है, ठीक है। अभी आगे जब थोड़े एग्जाम्पल्स करोगे तो डेफिनेटली आपको समझेगा, ठीक है। और अगर डिवीजन है फिर भी आपने प्लस करनी है, ठीक है। और जब पावर आ जाए थोड़ा सा चेंजेस हो जाता है, इतना तो आप समझ ही सकते हो, थोड़ा सा चेंजेस कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़े फिर, आई होप सभी को समझा होगा। अगर अभी तक नहीं समझा तो कमेंट बॉक्स आपके लिए हमेशा हमेशा के लिए 24 आवर्स ओपन है, जाओ जो भी आपको क्वेरीज हो वहां पर लिख दो। और हाँ, इस सेशन के बाद आपको PDF भी मिलने वाला है टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल बिल्कुल भी यू नो मिस मत करना, बहुत सारे अपडेट्स होते रहते हैं, ठीक है। और हाँ, कम्युनिटी पोस्ट भी हम करते रहते हैं, तो कम्युनिटी जाके चेक करो, अपने पीवाईक्यू के लेवल हाई करो, ठीक है।
चलो अब देखो, अब रेज्ड टू द पावर, देखो अभी पावर की बात कर रही थी ना, अभी मैंने बताया पावर का और पावर का आ भी गया, तो अब पावर का कैसे आपने लिखना है। अब देखो, if physical quantity z equals to a square, power आ गया ना a to the power of 2, ठीक है। तो आपने अभी कैसे करना है, तो अब मैक्सिमम रिलेटिव एरर किस फॉर्म में आपने लिखोगे, देखो जो भी है, अब ये तो आपका कैसे हो जाएगा, ये आपने लिख दिया z equals to two a, ठीक है, टू ए मल्टीप्लिकेशन है, टू टाइम्स ए को लिखना है, टू टाइम्स ए को लिखना है तो delta A by A plus delta A by A, यही फॉर्म है ना, यही फॉर्म है ना, राइट। अब इन दोनों को क्या करें, देखो इसी फॉर्म में लिखा हुआ है two delta A by A, right. अब क्या करना है, ठीक है, in general let's say if you are getting this way, ठीक है, तो कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे, delta Z by Z P, ठीक है, देखो पावर फॉरवर्ड हो जाएगा और delta A by A, okay, this Q forward हो जाएगा, डेल्टा बी बाय बी, ठीक है, आर फॉरवर्ड हो जाएगा मतलब मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है, delta C by C. So this is the format जब पावर आता है, बाकी सब में तो आपको प्लस ही करना है। पावर आए मल्टीप्लाई हो जाएगा मतलब फॉरवर्ड हो जाएगा, ठीक है। अगर इसमें कोई भी डाउट होगा ना आप लोग पक्का पूछ लेना, मैं आपके सारे नो क्वेश्चंस के आंसर देने के लिए रेडी हूं। चलो जी आगे बढ़े हम, ठीक है, प्रोपोगेशन ऑफ एरर हो गया यहाँ पे, आगे बढ़ते हैं, कुछ ना एग्जाम्पल्स लेंगे, ठीक है, सिग्निफिकेंट नंबर पे आते हैं, ठीक है। सो सिग्निफिकेंट नंबर ना ये अगेन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन आया है और वो क्वेश्चन मैं अभी लूंगी भी। तो सिग्निफिकेंट नंबर की जब बात आती है ना, देखो उसमें कुछ रूल्स हैं, आपके घर में बहुत सारे रूल्स हैं, आप पे ही सारे रूल्स अप्लाई होते हैं, आपके स्कूल में बहुत सारे रूल हैं, NEET क्रैक करने के बहुत सारे रूल हैं, NEET के बाद अगर डॉक्टर बनोगे तो बहुत सारे रूल हैं, ऐसे सिग्निफिकेंट नंबर के भी रूल हैं, ठीक है। इस नंबर को जैसे, इस रूल को जैसे ही आप जानोगे आपको बहुत मजा आएगा। बहुत छोटी छोटी सी रूल है, बस आपको दिमाग में रखनी है, ठीक है। तो देखो पहला रूल क्या कह रहा है, rule number 1, every non zero digit is reported measurement assumed to be significant. Example ले लेते हैं, देखो एग्जाम्पल, जैसे एग्जाम्पल ले लिया 202, ठीक है, क्या बोल रहा है, every non zero number, non zero मतलब नॉन जीरो नंबर, ठीक है, 1 2 3, every non zero digit in a reported measurement is assumed to be a significant. So 202, 2002, बीच में जीरो है बट नॉन जीरो अगल बगल है, तो इसका सिग्निफिकेंट कितना होगा, 4, ठीक है। अब देखो जैसे 3 0 1 0 3, ठीक है, 1 2 3 4 5, इसका क्या हो जाएगा, 5, ठीक है, समझ रहा है? ये रूल नंबर 1 था। अब रूल नंबर 2 पे चलते हैं भाई, ठीक है। Zero appearing between non zero digit are significant. अब इसका क्या एग्जाम्पल है? Zero zero appearing between non zero, ठीक है, 0.003235, ठीक है, ये सिग्निफिकेंट, ये जो क्या है सिग्निफिकेंट नहीं है, इसको कंसीडर नहीं होगा। ओनली 235 क्या है सिग्निफिकेंट, जैसे 0.00453, ठीक है, जो नॉन जीरो है उसी को हम सिग्निफिकेंट लेंगे और जो भी जीरो है उसको हम कंसीडर नहीं करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़े, रूल 3 की बात करते हैं कि लेफ्ट मोस्ट जीरो, ठीक है, left most zero appearing in the front of non zero digit are not significant. अब ये क्या कह रहा है भाई कि लेफ्ट मोस्ट जीरो, ठीक है, अब देखो लेट्स से कि 1.00 हो गया लेफ्ट मोस्ट जीरो, ठीक है, सो यहाँ पे 1.00 हो गया, ये डेसिमल के बाद, I am repeating my sentence here, I am again repeating my sentence here, 1.00 decimal के बाद जो जीरो आएगा वो कंसीडर होगा सिग्निफिकेंट नंबर के लिए, ठीक है। सो 1.00 सिग्निफिकेंट नंबर 3, बट अगर 100 है, देयर इज नो डेसिमल, तो वो जीरो कंसीडर नहीं होगा, इसका सिग्निफिकेंट 1 ही होगा, ठीक है। चलो एग्जाम्पल ले लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि 1.001, ठीक है, एंड 2.00, ठीक है, 1000, ठीक है। तो अब इसका क्या है सिग्निफिकेंट, इसका क्या है सिग्निफिकेंट 4, ठीक है, इसका है 4, 2.00 इसका है 3, ठीक है, 100, अब देखो इसमें डेसिमल नहीं है तो इसका 1 ही होना है, ठीक है, ठीक है। आई होप सभी को समझा होगा। आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब देखो सिग्निफिकेंट नंबर का ना कुछ, कुछ थोड़े बहुत और रूल है, जब हम ऐड करते हैं एंड सब्सट्रैक्ट करते हैं तब कौन से रूल है, तो देखो यहाँ पे कि इन एडिशन और subtraction the final result should be retain as decimal places as are there are number of least decimal. बहुत ज्यादा पहाड़ा है, आई डो, आई नो कि आपको बिल्कुल नहीं समझ रहा है कि क्या लिखा है, क्या लिखा है, कुछ एग्जाम्पल से करेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बोला है कुछ नंबर दे दिया है, जैसे 12.52 मीटर्स, 349.0 मीटर्स, 8.24 मीटर्स, ठीक है, सेट ऑफ नंबर दे दिया है। फोर्थ फिफ्थ स्टैंडर्ड में हमने बहुत सारे ऐसे ना एडिशन वाले चीज करे हैं, ठीक है। देखो NEET में भी वही पढ़ रहे हो, थोड़ी सी चेंजेस आ गई है। तो अब इनको जैसे ही आप ऐड करते हो, ऐड करने के बाद आपका क्या आ रहा है, three six nine, three sixty nine point seven six. तो अब यहाँ पे देखो क्या करना है आपको, ठीक है, जब डेसिमल के बाद पहला देखो सेवन है, पहला डिजिट के बाद दूसरे डिजिट को देखना है कि आपको पाँच से ज्यादा है कि नहीं, फाइव से ज्यादा है, फाइव से ज्यादा है, फाइव से कम है तो कोई बात नहीं, ठीक है। अगर फाइव से ज्यादा है तो इस वाले डिजिट में क्या हो जाएगा, वो ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो अपना रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट क्या आ जाएगा, three six nine point six है तो ये यहाँ पे हो जाएगा एट, तो हो जाएगा three six nine point eight, ठीक है। हमेशा याद रखना कि डिजिट के बाद जो, सॉरी डेसिमल के बाद जो डिजिट होगा उसके बाद वाला जो you know जो डिजिट होगा अगर फाइव से ज्यादा है तो वो एक उसमें ऐड हो जाएगा और वो हट जाएगा। तो जैसे three six nine point seven six, ठीक है, फाइव से ज्यादा था तो एक ऐड हो गया three six nine point eight round figure हो जाएगा। सेम चीजें आप सब्ट्रैक्शन में भी करोगे, ठीक है, चाहे ऐड कर रहे हो चाहे सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, यही फॉलो करोगे सिग्निफिकेंट राउंड फिगर करने के लिए, ठीक है। चलो, तो I hope ये समझा होगा आपको सब्ट्रैक्शन एंड एडिशन का रूल, ठीक है जी। अब देखो बात जब आती है ना मल्टीप्लिकेशन की, मल्टीप्लिकेशन में थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। इसमें आपको पूरा होल नंबर ही लेना पड़ता है। जैसे आपने seven point five five into zero point three four metre किया, ठीक है। अब इसको आपने देखा यहाँ पे, जैसे ही आप मल्टीप्लाई करते हो, इसे मल्टीप्लाई किया, इसे मल्टीप्लाई किया, आपका ये आंसर आ रहा है, ठीक है, आपका ये आंसर आ रहा है। तो अब देखो यहाँ पे डेसिमल के बाद, डेसिमल के बाद जो डिजिट है, ये वाला डिजिट, ठीक है, ये वाला डिजिट, ये फाइव है, इसके बाद वाला डिजिट अगेन फाइव से बड़ा है, अगेन फाइव से बड़ा है, हमें सिर्फ दो में आना है। देखो हम, हमें ना यहाँ पे देखो इसका होगा सिग्निफिकेंट नंबर थ्री और इसका फिर सिग्निफिकेंट नंबर क्या होगा टू, ठीक है। तो हमारा आंसर भी सिग्निफिकेंट टू में ही चाहिए, ठीक है। तो अब देखो यहाँ तो सिग्निफिकेंट one two three four, four हो जा रहा है, बट हमें चाहिए सिग्निफिकेंट नंबर इसका रिजल्ट टू में ही। तो देखो टू पॉइंट फाइव इसके बाद सिक्स है, तो फाइव से ज्यादा है तो ऐड हो जाएगा, तो मेरा फाइनल आंसर हो जाएगा टू पॉइंट सिक्स और इसका सिग्निफिकेंट नंबर हो जाएगा टू, राइट। सिंपल है ना। ये मल्टीप्लिकेशन या फिर एडिशन में करते हैं, अ, अ, डिवीजन में करते हैं। ये रूल हम हमेशा मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन में करते हैं। हमेशा ये देखना है कि सबसे छोटे वाले सिग्निफिकेंट के फॉर्म में ही आपको अपना रिजल्ट फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे थ्री था सिग्निफिकेंट, ठीक है, यहाँ पे टू था, तो इसी फॉर्म में हमको अपना रिजल्ट चाहिए। अगर एक और नंबर होता उसका सिग्निफिकेंट नंबर वन होता तो वन के ही फॉर्म में हमें अपना रिजल्ट चाहिए होगा।
सो आई होप आप सभी को ये सिग्निफिकेंट नंबर वाला है ना कॉन्सेप्ट समझा होगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, NEET एग्जाम में पूछता है, ठीक है। तो अभी तक जो भी कॉन्सेप्ट मैं करा रही हूँ बहुत बेसिक से करा रही हूँ, तो आपने अच्छे से करना है इसे, ठीक है। प्रैक्टिस करो, पहली बार है गड़बड़ाहट होगी थोड़ी सी, बट एग्जाम्पल्स ले लेके प्रैक्टिस करो, खुद से नंबर लो, खुद से इसका सिग्निफिकेंट नंबर फाइंड आउट करो, खुद से इसके मल्टीप्लिकेशन करो, खुद से सिग्निफिकेंट बनाओ, ठीक है। कब तक ऐसा कहते हैं ना, जैसे जितना प्रैक्टिस करोगे उतना हैंड्स ऑन प्रैक्टिस होगा, ठीक है। चलो तो आज के लिए देखो ये यहाँ पर तक था, अब आगे बढ़े यहाँ पे, तो अब हमारा है क्विज टाइम, आप लोगों के लिए क्विज आ गया है। तो इसके आंसर ये यू नो आपको बहुत इजीली, बहुत इजी क्विज मैंने दिया है जो कि यू नो NEET में भी आया हुआ है। देखो यहाँ पे है, taking into account of significant figure what is the value of this. पहले तो आपको सब्ट्रैक्ट करनी है, अभी किया हमने, पहले तो आपको सब्ट्रैक्ट करनी है और उसके फिर आंसर्स को बताना है, ठीक है। So options are here, pause कर लेना वीडियो को और उसका आंसर फाइंड आउट करना, ठीक है। चलो आगे बढ़े, इसका आंसर मैं बताती हूँ, ठीक है। सो आंसर है इसका ए 9.98, ठीक है। पॉज करना इसको, फिर आंसर फाइंड आउट करना, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही था। आपके लिए होमवर्क ये है कि यू नो बहुत सारे multiplication, subtraction, division, you know addition कीजिए, उसमें try to find out round figure, you know significant, practice, practice, जहां से मिले आप प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए। विदाउट प्रैक्टिस सिग्निफिकेंट नंबर हो या फिर एरर हो या फिर डायमेंशन हो, कुछ नहीं होने वाला है। Practice is the only key for your success, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। Don't forget to revise and revise the question every now and then, ठीक है। एंड अगेन यू नो, तो आज के लिए यहाँ तक ही था। Thank you so much for attending this lecture. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में पार्ट 3 के साथ, ठीक है। तब तक के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना ताकि इसकी आपको PDF मिल सके इस सेशन की। तब तक के लिए बाय, टेक केयर एवरीवन।